आप देख रहे हैं पॉब्लिक टाइम्स नमस्कार मैं सुमंत कुमार चली जानते हैं गोपाल गंस की खास खवर अपनी साथ सुत्री मांगों को लिकर जिला जन स्वास करमचारी संग ने जीला स्वास समिती कर्याले के समक्ष जोरदार प्रदिशन किया संके महामंत्री सुवेश सिंग ने बताया कि कार्यस्तल प्रशक्षा की गरांटीम चेहरा देख उपस्तिती का विरोत सहित साथ सुत्री मांग के समर्थन में सदर अस्पताल सहित जिले के विभिन स्वास केंद्र में तैनात एन एचम कर्मी कार्यों का भहिशकार किये इस दुरान एन एचम कर्मी बिहाराज और आज पत्रित करमचारी महासंग के बैनरतली CS DPM के कर्याले के सामने मांग की समर्थन वा सरकार के विरोत में परदसन किया आपको बताते चले कि पुर्व नियोजित कारकरम के तहत एन एचम स्वास कर्मी स्वास मंत्री एउम अस्थानिय विभागिये पदधिकारी के खिलाप परदसन किया CHO कर्मी कुमारी बंदना भारती ने बताया कि सभी लोग विशेश रुप से FRAS से हाजी दर्ज करने का भेदभाव पुन आदेश का विरोत कर रही है जिसमें नेमीत्व लाखों की सेली लेने वाले स्वास कर्मी को डिजिटल अटेंडेंस के बंदन से मुक्त रखा गया है उन्होंने बताय कि हमारी साथ मांग में मुख्यरुप से समान काम का समान वेतन स्वास विभाग में पद को स्रेजित करती हमें हमारी सेवा को भूत तली प्रभाव से अस्थाई करने अप्रेल दोजार चोबी से लम्वित वेदन का अविलम भुक्तान, एफ आर ए एस बिदी से डिटल अटेंडेंस बनाने की और बहबारी के उम और विभेगपून आदिश को निरस्त करने स्वास उपकेंदर पर अस्थाई भवन, अवासी सुविधा प्रदान करने, कार्यस्तल पर शोचाले, स्वक्स पेजलव, बिली इत्यादी जैसी बुनियादी सुविधा वहाल करने युम कार्यस्तल पर स्वक्षा की गरंटी सुनिशित करना शामिल है क्या है पम इन पर शोचाbau के लिए इंग सपना शामिल युट भूसस्तल पर श्यादी को कि कमता है युझू है इंगित्य कर्जद दों झ माँनम में ए अब रोखेंगे छोब हैं क्यों से आध निक लेए मगलेंग कि बि auf चार्णवव बहुत ही निदनिय क्योंकि हम लोग एक देहाद छेत्र में मोग शुबधा देते हैं जाने की शुबधा है और ना आने की शुबधा है ना वहां बाथरूम है ना ट्वाम एलेक्ट है ना वहां खाने पीने की समस्या है और ये एफारेस में ये दिखाया गया है कि नो बजे से आप पांच बजे तक रहिए जब कि हमारी भाई हैं इतना दूर दूर जाते हैं PNC से कि उन लोग को जाने के लिए पैदल जाना पड़ता है चार किलो पांच किलो मीटर फिर उदर से आने के लिए पांच बजे पूरा साम हो जाएगा और वो लोग कैसे आएंगे उनको कोई सेप्टी नहीं है इसलिए हम लोग ये कह रहे हैं कि हम लोग की ये अफारेस जो है कि रद किया जाए और दूसरा उसी स्वास्त के अंदर पे दो तरह के निड़ा लिया गया है एक पर्मानेंट वालों के लिए कोई अफारेस का नियम नहीं है जबकि सभी नहीं कर्मी को ये बोला गया है कि आप नव से लेकर पांच बज़े तक एफारेस से अटेंडेंस और हम लोग का ये मांग है कि समानीकार के लिए शमान बेतन दिया जाए और उसके बाद हम लोग यह कर रहा है अगर यहां से हम लोग और बातों के सून लेती है तो ठीक है नहीं तो हम लोग अनिशित कालिन हर्ताल करेंगे माज़ागर थाना चेतर की धर्मपरसा गाउं में पुलिश ने छापे मारी कर देशी कट्टा वा जिन्दा कार्थूस के साथ एक बदमास को गृपतार कर लिया बताया जाता है कि मंगलबार को माज़ागर थाना अध्यक संग्राम सिंग के नेतुत में पुलिश ने धर्मपरसा गाउं में छापे मारी कर देशी कट्टा वा जिन्दा कार्थूस के साथ एक बदमास को गृपतार कर लिया गृपतार बदमास धर्मपरसा गाउं के बिरंदर यादों हैं पुलिश ने बताया कि गृपतार आरूपित के उपर लूट, चोरी, दकैटी वरंगदारी के भी मामले दर्ज हैं पुर्व में भी जेल जा चुका है सांससा राष्ट्य को साध्यक्स जदिव डॉक्टर आलोक कुमर सुमने मानसुन सत्र के पहले दिन में नियम 377 के तहट छेतरवासियों से किये गए वादों को सदन के पटल पर जुरदार तरीके से रखा टाकि गोपाल गंजवासियों को अच्छी सर्व की सुविदा मिल सके बाड से भी निजात मिले उन्होंने सदन में निश्टनल हाईवे बनानी की बाद छेतरवासियों की समनस्याओं को दूर करने के लिए निम्न तरीकों सी रखा सड़क किसी भी राच की स्रिप जीवन देखाए नहीं अपतु उसके निवासियों के लिए संभानाओं का अनन्त द्वार होती है सारण गोपालगंज होते वे उतर परदेश की सीमा सिस्वा तक जाता है सारण जिले के सोनपूर से डुमरिया घाट पूल तक के मार्क को निश्टनल हाईवे में शामिल कर लिया गया है जबकि डुमरियां से सिस्वा यूपी बोडर तक या पच्छमी चंपारण को जोडने वाले मंगलपूर पूल तक बच्चे भी सारंड बांध को अभी तक एनेच में सामिल नहीं किया गया है बांध को भी राष्टिय राजमार्ग में शाविल कर लिया जाता तो इस से इस्चेतर की 32 लाग जनता की विकास की नवीन उर्जा का संचार तो होगा साथी राष्टिय राजमार्ग के माध्यम से रैधानी पटना से निरबाद एवं त्वरित संपर्क अस्थापित होनी से निकटवर्ती कई जीलों में भी ही नहीं बलकि समस्थ छेतर का सरगणी विकास सुनिशित हो सकेगा परियुना के माध्यम से इस परिछेतर में इस्तित नराणी नदी पर परियटन का विकास होगा साथक परिवहन बलकि जल्गमार्ग से भी वेवसाइक परिवहन को भी कई गुना बढ़ा देगा इसे रोजगार की अनेक औसर सरजित होंगी तथा हर बर्स आने वाली बाड और उससे होने वाली जल भराव यो कटाव की समस्या पर भी नियंतर पाया जा सकेगा मैं परिवहन यहों राजमार्ग मंतरी से अनूत करूँगा कि दोमरियां से सिस्वा यूपी बोर्डर तक या पश्मी चंपारन को जोडने वाले मंगलपूर तक बचे बेसारन बांध को नेशनल हाइवे में समलित किया जाए नियं 377 की अंतरगाती मामला परिवहनयों राजमार्ग मंतराले को संसत के द्वारा प्रिशित किया जाता है ताकि मंतराले इस पर उचित निड़े ले सके यहों निड़े से जिलावासियों की भलाई हो स्वास्थे के प्रती आपकी चिंता अब खत्म हुई नवीन तकनीक से घुटने और कुले का जॉइंट रिप्लेस्मेंट और दूर्बीन विधी से ओपरेशन महिलाओं से जुड़ी सभी समस्याओं का सफल इलाज आज ही आएं और बहतरीन स्वास्थ्य सेवाओं का लाब हुठाएं स्टार एडवान्स और्थो और मैटरनिटी सेंटर 24 घंटे 7 दिन इमर्जन्सी सेवा कमला राय कॉलेज रोड नियर होटल रालसन गोपाल गंज अपने घर या ओफिस को आकर सक और डिजाइनर फरनीचर से सुसत जित करें वो भी ब्रांडेड और केफायती दामों में संतोस फरनीचर से जहां मिलते हैं सभी प्रकार के सोफा सेट, पलंग सेट, डाइनिंग सेट, ओफिस टेबल, चेर, आई-मसर, रुद्रांश, पी ओजे, कोहिनूर, स्सेफ, एकलिप्स प्रांड के फरनीचर साथ ही सभी प्रकार के एलिप्ट्रोनिक सामान के थोख खरेदारी के लिए अवर्श्य पधारें संतोस फरनीचर यवं संतोस इलेक्रिकल साउस, आठ कलेज रोड, भारत पेट्रोल पम्प के सामनी, गुपाल गंच विगत तेईस वर्शु से आपकी आस था और विश्वास का प्रतिक, टिसेंट मिशन इस्कोल, एन इंग्लिश मेडियम रेजिडेंशल इस्कोल, मेन रोड थावे, गोपाल गंच और अब हमारी नई शाखा गोवंदरी थावे में भी, जो बिलकुल अत्याधुनिक उप्तरडों के साथ जिसमें आपके बच्चों के लिए उपलब्ध है आजकल की जिंदगी में हर कोई खुद को आगे बढ़ाने के लिए तैयार है और यहाँ हीरो का हारले डेविटसन X440 बाइक शोरूम प्रतीक हीरो आपके सपनों को सच करने के लिए आपके साथ है यहाँ आपको मिलेगा हारले डेविटसन X440 बाइक का विस्तरित रेंज साथ में यहाँ आपको मिलेगा शांदार डील्स और ओफर्स तो आईए जल्दी आईए और जुड़िये हीरो के हारले बाइक शोरूम के साथ और अपनी जिंदगी की नई यात्रा शुरू करें प्रतीक हीरो गोपाल गंज रोड तड़वा सिवान असुविद्री दिन वोविसी की पाटी के परदेश सचीव अनसलामनी सरकार द्वारा जारी बजट पर घोर नेंदा करते हुए कहा कि केंद्रे वितमंत्री निर्मला सितारमन में मंगलबार को लोक सभा में आम बजट पेश किया ये बजट आम लोगों को निराज करने वाला बजट है खास करके बिहार के लिए बजट स्रीप और स्रीप जुन जुना है केंदे सरकार जनता को ठगने का काम कर रही है नितिसकुमार की बिहार के लिए विसिस राज का दर्जा की मांगे पूरी नहीं हुई उन्हें एंडिय को छोड़ कर देना चाहिए राजमी बाड आ रही है, पोल टूट रहे हैं, लोगों के घर डूब रहे हैं इस पर कोई काम नहीं हो रहा है, बिहार में रुज़गार नहीं मिल रहा है जब तक केंद सरकार, किसान और नौज़वानों की पकी नोकरी का इंतिजाम नहीं करता, तब तक जनता को कोई लाब होने वाला नहीं है ये बज़ट देश के लिए नहीं है ठावय स्थाने पोलिस ने संधिया गस्ती में मेवेसी लदे एक पीकप सही दो तसकर को ग्रिप्तार कर लिया बताया जाता है कि संधिया गस्ती में ठावय बस से श्टेंड पर प्रसिक्छू, दरोगा, ससी, सपना और पुलिस बल के द्वारा वहां जाच की जारी थी उसी दोरान गोपाल गंस के तरफ से एक पीकप आया, रुकने कही सारा करने पर चालक तेजी से लेकर पीकप भागने लगा लेकिन गस्ती गारी द्वारा पीछा कर पीकप को पकड़ लिया गया, पीकप की तलासी लेने पर पांच मेवेसी बनामत किये गये मौके पर पीकप को जब्त कर दो मेवेसी तसकर को ग्रिफतार कर लिया गया, पुस्तास के तुरान इन लोगों द्वारा बताया गया कि यूपी से मेवेसी लात कर सीवान जिला की बढ़ड़िया ले जा रहे थी गारी के कगजात मांगने पर कोई साक्ष प्रस्तुत नहीं किया, ग्रिफतार तसकर सीवान जिला के बढ़ड़िया थाना की इजमाली टोला की जाकिर हुसन और लक्री दरगा की गुलाब अली बताया जाती है पुस्तास के बाद दोनों ग्रिफतार में वेसी तसकरों के बिरुद प्रात्मिकी कर मंगलबार को नियाले में प्रस्तुत कर दिया गया बजट को लेकर कॉंग्रिस पार्टी के जेला अधक्स ओम प्रकास गरगनी सरकार पर हमला करते वे इस बजट की निंदा की इस दुरान उन्होंने कहा कि बिहार के साथ फिर से एक बार सोताला पन का बहवार किया गया है बिहार को विसेश राज का दर्जा तो दूर विसेश पैकेज भी नहीं मिला इवाओं के लिए रोजगार का स्रिजन छात्रों के लिए साथ अन्याय किसानों और महिलाओं के लिए निरासा भरा रहा ये बजट नितिश कुमार जी जनता को बेकूप बनाते रहें कभी इधर कभी उधर जाते रहें इस बार गय तो विसेश राज का दर्जा मिलेगा मोधी 3.0 की सरकार ने नितिश जी को चक्री थमा दिया है वो पालगेंज की जनता को इस पर चिंतन करना चाहिए आपके वोट पर पानी फेर दिया डवल इंजन की सरकार ने स्रीपूर्थाना की पुलिस्ट ने एक अपराधी के घर से देशी कट्टा, दो जिंदा कार्तूस और 21 लीटर देशी सराब बरामत किया है प्राब जनकारी कंसार आरूपी का नाम मुकदर अली है जो पांडे वर्सा गाउं का निवासी है और गुप्त सुचना के धार पर जब पुलिस इसके घर चापे मारी करने पहुंची तो इसके घर से शराब और हतियार मिला पुलिस्ट ने अब इस पर सुसंगत धराओं में मुकदमा दर्श कर लिया है तथा कानोनी करवाई करने में लगी हुई है माजागर ठाना की पुलिस फराओ अपराधी की घर कोट द्वारा जारी इस्तभार को लेकर सीवान पहुंचीं और वहां सीवान जिले की दरौली ठाना चेटर में पुलिस नी आरोपी वीश्यकरमा साः की घर इस्तिहार का तामिला किया और जल सरेंडर करने का निर्जिस्ति आ गया मंगलबार को माजा प्रखंड अंद्रगत, बठुवा पंचायत, साफापुर पंचायत, माजा पुरवी पंचायत, पैठान पटी पंचायत, छमी तकी पंचायत सहित पांच पंचायतों में आंगन बढ़ीं केंद्र पर सिभीकाओं के द्वारा स्कुल पुर्व शिक्षा लेने वाले तीन वर्से छे वर्स तक के बच्चों को पोशक रासी का परतिक बच्चों को चार सुर्पी के दर से वित्रन किया गया जिसका जाँच महिला परवेच्ची का अर्चना अंसु ने किया तो ये थी गोपाल गन्स की खास खबर आपका दिन शुबु धन्यबाद